Good morning children. So today we will continue our tenses. तो हमने प्रेजेंट टेंस कंप्लीट कर लिया था और आज से हम स्टार्ट करेंगे Past Tense. ओके, सो, uh, सबसे पहले Past Tense, जैसे हमने प्रेजेंट टेंस पढ़ा था तो उसमें हमने पढ़ा था कि प्रेजेंट टेंस के चार टाइप्स थे। तो सिमिलरली हमारे Past Tense के भी चार टाइप्स इसके अंदर हम पढ़ेंगे। और सबसे पहले आपको ये जानने की ज़रूरत है कि Past Tense होता क्या है। तो बच्चों Past Tense को हिंदी में बोलते हैं भूतकाल। ओके, Past Tense को हिंदी में भूतकाल बोलते हैं। और जहां पे पास्ट की, अतीत की बात हो या जिसके लास्ट में था, थी, थे आए, ठीक है, क्या था, थी, थे आए जहां पर, वो आपका Past Tense की पहचान होती है। तो Past Tense यानी कि जो चीज आपकी पास्ट में हो चुकी है, ठीक है। सो सिमिलरली, अ, बच्चों हमारी भी पास्ट, जैसे कि हर टेंस के चार टाइप्स होते हैं तो Past Tense के भी चार टाइप्स होते हैं, simple past, past continuous, past perfect और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, ठीक है। तो सबसे पहले we will start from simple past. अब जैसे आपको पता चल रहा है कि सिंपल, जैसे हमने सिंपल प्रेजेंट पढ़ा था, तो सिंपल पास्ट में भी क्या होगा, बहुत सिंपल सेंटेंसेस होंगे, हैबिचुअल चीजें यहाँ पर होंगी। और स-, हिंदी में बोलेंगे तो अगर जब आप उसको हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे तो लास्ट में था, थी, थे ऐसा मीनिंग आपको निकल के मिलेगा। ओके, तो सिंपल Past Tense में सिंपल बातें होंगी, जैसे कि राम स्कूल गया था, सीता ने खाना खाया था, हम, हमने खेला था, हमने ये काम किया था। तो जो भी हैबिचुअल और सेंट-, हैबिचुअल सेंटेंसेस जहाँ पे आपको दिखाई देंगे, सिंपल सेंटेंसेस जहाँ पे आपको दिखाई देंगे, वो आपका सिंपल पास्ट होगा। अब इसमें जो आपकी हेल्पिंग या ऑक्सिलरी वर्ब जो होती है वो होती है वॉज या वर। सिंगुलर सब्जेक्ट जहाँ पे होगा वहां पे आप वॉज लगाएंगे और प्लूरल सब्जेक्ट जहाँ पे होगा आप वर लगाएंगे। ओके, अगर राम, श्याम, इट, अगर एक बंदे की बात होगी तो आप वॉज का यूज करना, और जहाँ पे प्लूरल यानी कि एक से ज्यादा लोगों का, अ, यूज हो या आई वर यू दे, जहाँ आई वी यू दे जहां भी आपको मिलेगा वहां पे आप वर लगा सकते हैं। हाँ, एक एक्सेप्शनल केस इसमें ये होता है कि आई एक्सेप्शनल केस है, आई के साथ आप वॉज का यूज कर सकते हैं। ओके, बाकी हारे सारे प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आप वर लगाएंगे, बट I के साथ आप वॉज लगा सकते हैं। तो हेल्पिंग वर्ब आपकी वॉज या वर होती है, और या तो आप वॉज वर का यूज करेंगे, और अगर आप वा-, वॉज या वर का यूज नहीं कर रहे हैं तो आप सिंपली वर्ब की सेकेंड फॉर्म का यूज करेंगे। जहां भी आप सेकेंड फॉर्म का यूज करेंगे वहां आप वॉज वर नहीं लगाएंगे, और जहां पर आप वॉज वर का यूज करेंगे वहां पे आप सेकेंड फॉर्म नहीं लगाएंगे। तो ये दोनों चीजें वॉज वर, अ, और ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म, ये दोनों आपके ऑप्शन में होंगी। जहां आपको सेकेंड फॉर्म की रिक्वायरमेंट दिखेगी आप वहां सेकेंड फॉर्म लगाएंगे, जहां वॉज वर आपको लगेगा जरूरी है वहां पे आप वॉज या वर लगाएंगे, और दोनों कभी साथ में नहीं आएंगे, ठीक है। वॉज वर और सेकेंड फॉर्म कभी साथ में, दोनों का कभी साथ में कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा।
तो इसका फॉर्मेशन क्या है? सब्जेक्ट सब्जेक्ट के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म और अगर हम वर्ब की सेकंड फॉर्म नहीं लगा रहे हैं तो हम वॉज या वर लगाएँगे। सिंगुलर होगा तो वॉज प्लूरल होगा तो वर और लास्ट में हमारा ऑब्जेक्ट ठीक है? जैसे कि हम अभी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे कि Ram went to school Ram school गया था, ठीक है? तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि हमने वर्ब के second form go went gone यानी कि हमने वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ की। तो यहाँ पे हमें वॉज या वर्ब की यूज़ यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब जैसे कि ही एट फ़ूड उसने खाना खाया था तो ईट की सेकेंड फॉर्म एट हमने यहाँ पे इस्तेमाल कर दिया। He read the newspaper उसने एक बार पढ़ा था तो रीड रेड रेड तो यहाँ पे हमने सेकंड फॉर्म लगा दी, इस तीनों सेंटेंस हमारे सिंपल पास्ट हो गए, ठीक है? इनसे पता चल रहा है कि कोई भी काम पास्ट में हुआ था और तीनों सेंटेंसेस में हमने वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज़ किया है। लेकिन सपोज़ यहाँ पे एग्ज़ाम्पल नंबर फोर आप देखिए I was a child मैं एक बच्चा था। तो आप यहाँ पे कैसे बोलोगे I was a child अब यहाँ पे मैं एक बच्चा था तो इस बात को डिनोट करने के लिए या इसको जब आप ग्रामेटिकली यूज़ करेंगे तो आप सिर्फ़ और सिर्फ़ यहाँ पे वॉज़ का ही यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? तो कुछ सेंटेंसेस ऐसे होंगे जहाँ पे आपको वॉज़ और वर्ब के यूज़ करने की रिक्वायरमेंट होगी तो वहाँ पे आप वॉज़ या वर ही यूज़ करेंगे और जहाँ पे वॉज़ वर नहीं यूज़ करना है तो वर्ब वहाँ पर आप वर्ब की सेकेंड फॉर्म का यूज़ करेंगे। जैसे कि अगर मुझे बोलना हो कि वो एबसेंट थे तो मैं क्या बोलूँगी? दे वर एबसेंट ठीक है? तो यानी कि वो एबसेंट थे। अगर आप इसको लिखते कि दे वर एबसेंटेड तो ये गलत होता है। एबसेंटेड कोई वर्ड नहीं होता है। हमेशा अप्रोप्रिएट फॉर्म ऑफ़ वर्ब ही आप यूज़ करेंगे। और जहाँ पे वर या वॉज़ आ जाए, वहाँ पे वर्ब के साथ सेकंड फॉर्म नहीं आएगी। मैंने आपको शुरू में बताया था कि वॉज़ वर और वर्ब के सेकंड फॉर्म इन दोनों में से किसी एक का यूज़ आपको करना है। दोनों आप साथ में यूज़ नहीं करेंगे। ठीक है? जैसे कि मैं भी आपको एक एग्जांपल देती हूँ। सपोज़ मैंने बोला, आपसे बोला did you play क्या तुमने खेला था? Did you play तो do did done यानी कि यहाँ पे वर्ब की सेकेंड फॉर्म did आ गई है। तो यहाँ पे हमने वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म प्ले यूज़ किया, ठीक है? यहाँ पे आप प्लेट कभी नहीं कर सकते, वो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है? तो यानी कि या तो वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज़ करेंगे या तो आप वॉज़ वर का यूज़ करेंगे। सिंगुलर के साथ वॉज़ प्लूरल के साथ वर और आई एक्सेप्शनल केस है जिसके साथ आप वॉज़ का यूज़ कर सकते हैं। अब एक चीज़ जो हमने मिस आउट कर दी थी वो ये थी कि सेंटेंसेस आपके तीन टाइप्स के होते हैं एफर्मेटिव नेगेटिव और इंट्रोगेटिव एफर्मेटिव मतलब जो आपके सेंटेंस पॉजिटिव होते हैं सिंपल होते हैं। नेगेटिव मतलब जहाँ पे नेगेटिव आ जाए, जहाँ पे नॉट नन नो नेवर ऐसे वर्ड आ जाएँगे, वो आपके नेगेटिव सेंटेंस होंगे। और इंटेरोगेटिव जहाँ पे इंटेरोगेशन हो रहा, कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा हो, उसे हम इंटेरोगेटिव सेंटेंस बोलेंगे। तो मैं आपको यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिखाती हूँ, जैसे कि Ram went to school, तो ये सिंपल और पॉजिटिव सेंटेंस है, तो ये आपका एफर्मेटिव सेंटेंस है। But Ram didn't eat his food, Ram ने अपना खाना नहीं खाया था। तो राम, ये नॉट यहाँ पे आ गया ना, did not यहाँ पे आ गया, तो ये आपका क्या हो गया, नेगेटिव, ठीक है। तो नेगेटिव में क्या आएगा, नो, not, never, ये सब आपके नेगेटिव में आएंगे। Suppose I never met him, मैं उससे कभी नहीं मिली थी, तो जहां पे नेवर आ गया तो वो भी एक नेगेटिव सेंटेंस होगा। I will not meet you, तो यहाँ पे भी नॉट आया तो ये भी एक नेगेटिव सेंटेंस होगा। ये एग्जाम्पल देखिए, did Ram eat his food, अब क्या राम ने अपना खाना खाया था, ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। जहां भी इंटेरोगेटिव सेंटेंस आएगा वहां पे आप अपनी वर्ब को पहले लेकर आएंगे और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस आप बाद में लेकर आएंगे। तो did Ram eat his food, क्या राम ने अपना खाना खाया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वर्ब की सेकंड फॉर्म did I है, तो यहाँ पे ईट हमने लिखा है। डिड अगर आप यहाँ पे एट लिख देते तो वो सेंटेंस गलत हो जाता, ठीक है। सो वर्ब की सेकंड फॉर्म हमने डिड का यूज किया है और वॉज वर्ब का यहाँ पे यूज हमने बिल्कुल नहीं किया है। तो did Ram eat his food, क्या राम ने अपना खाना खाया था, question mark. Did they go to school, क्या वो स्कूल गए थे, तो क्वेश्चन मार्क। तो यानी कि ये दो सेंटेंसेस जो हैं ये आपके इंटरोगेटिव सेंटेंस हैं, जहाँ पे नो, not, never आएगा वो हमेशा आपका नेगेटिव सेंटेंस होगा, और सिंपल सेंटेंस जिसमें नेगेटिविटी ना हो वो आपके एफर्मेटिव यानी कि पॉजिटिव सेंटेंस कहलाएंगे। Okay, always first form of verb with did. Did आप हमेशा डिड के साथ हमेशा आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। डिड के साथ हमेशा आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में यूज करेंगे। जैसे कि did Ram eat his food, तो डिड के साथ हमने ईट किया, ठीक है। डिड के साथ हमने गो यूज किया, तो डिड के साथ हमेशा आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में यूज करनी है। तो सिंपल Past Tense में आपकी हेल्पिंग वर्ब वॉज या वर होती है, या तो आप वॉज वर का यूज करेंगे या तो वर्ब की सेकेंड फॉर्म का। तीन सेंटेंसेज होंगे आपकी, positive, negative and interrogative. Okay, positive में पॉजिटिव, नेगेटिव में नो, not, never, none, और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क आएगा और हमेशा क्वेश्चन अराइज होगा। डिड के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वॉज, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आप वर का यूज करेंगे। This was your simple Past Tense. I hope you all liked it. So please do ask your doubts in the comment section and bye bye.